गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम BSc part first year physical chemistry के चैप्टर नंबर टू के नए टॉपिक कंप्यूटर प्रणाली के सिद्धांत का अध्ययन करेंगे। इससे पहले हमने कंप्यूटर की हिस्ट्री और कंप्यूटर के विभिन्न पीढ़ियों के बारे में अध्ययन किया था। कंप्यूटर प्रणाली के सिद्धांत में हम मुख्य रूप से देखते हैं कि तीन भाग होते हैं। पहला भाग जो कंप्यूटर से संबंधित है, दूसरा भाग कंप्यूटर से संबंधित है और तीसरा भाग जो व्यक्ति उस कंप्यूटर को काम में ले रहा है यानी यूजर से संबंधित है। पहले भाग में हम देखते हैं कि कंप्यूटर का हार्डवेयर। हार्डवेयर होता क्या है? कंप्यूटर जिन भौतिक तत्वों या जिन भौतिक पार्ट्स से मिलके बना होता है उसे हम हार्डवेयर कहते हैं। कंप्यूटर हार्डवेयर में हम देखते हैं कि कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर इत्यादि। कंप्यूटर हार्डवेयर में जो मेन हार्डवेयर है वो है मदरबोर्ड। मदरबोर्ड को हम कंप्यूटर का दिमाग भी कहते हैं। ये कंप्यूटर के अंत के सीपीयू के अंदर होता है। सीपीयू यानी कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट। तो कंप्यूटर के वो भाग जिनको हम छूकर टच करके देख सकते हैं, जो भौतिक अवस्था में हमारे सामने हैं, वो हार्डवेयर कहलाते हैं। दूसरा मुख्य भाग है सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर कंप्यूटर में निर्देशों का समूह है। सॉफ्टवेयर विभिन्न टाइप के प्रोग्राम होते हैं जो कि हार्डवेयर को नियंत्रित करते हैं, लेकिन हम सॉफ्टवेयर को छूकर नहीं देख सकते हैं। जैसे M S Word, M S Excel, PowerPoint presentation, Photoshop इत्यादि। आजकल विभिन्न तरह के कंप्यूटर प्रोग्राम्स या कंप्यूटर सॉफ्टवेयर मार्केट में हैं, जैसे एंटीवायरस। तो एंटीवायरस भी अपने आप में एक सॉफ्टवेयर है। PDF reader, video formatter, video editor इत्यादि। कंप्यूटर की विशेषताएँ कौन-कौन सी हो सकती हैं? कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि कंप्यूटर की क्या विशेषताएँ हैं, यानी Properties ऑफ the computers, और कंप्यूटर की क्या सीमाएँ हैं, limitations ऑफ कंप्यूटर्स। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि कंप्यूटर की क्या विशेषताएँ हैं। कंप्यूटर की जो मुख्य विशेषता है वो है उसकी गति यानी स्पीड। कंप्यूटर की स्पीड बहुत ज़्यादा है। इसका मतलब ये नहीं है कि कंप्यूटर की स्पीड ज़्यादा है और कंप्यूटर कहीं और भग जाता है, नहीं, कंप्यूटर की काम करने की स्पीड ज़्यादा है। कंप्यूटर एक अद्भुत गति से काम करता है। कंप्यूटर में इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल का उपयोग किया जाता है जो कि प्रकाश की गति की तरह काम करते हैं। कंप्यूटर प्रति सेकंड तीन से चार मिलियन निर्देशों की पालना करता है। अगर हम और आगे देखें तो हम देखते हैं कि शुद्धता यानी एक्यूरेसी कंप्यूटर की मुख्य विशेषता है। कंप्यूटर का कार्य पूर्ण रूप से त्रुटिहीन होता है। कंप्यूटर कभी अपना कार्य गलत नहीं करता। हाँ, अगर कंप्यूटर के कार्य में कभी गलती होती है तो उसका कारण होता है मानव यानी यूजर खुद, क्योंकि मानव द्वारा अगर गलत डाटा दे दिया जाए या ख़राब डिजाइन System हो या जो मानव ने निर्देशों का समूह यानी जो प्रोग्राम दिया है वही गलत हो, तो फिर जो हमारे पास उत्तर डाटा कंक्लूजन आता है वो त्रुटिपूर्ण होगा। इसमें कंप्यूटर की कोई गलती नहीं होगी। अगली विशेषता है सार्वभौमिकता, वर्सलिटी। कंप्यूटर एक सार्वभौमिक मशीन है जो लगभग सभी क्षेत्रों में काम आती है, जैसे airport, business, banking, railway, school, colleges और आजकल पर्सनल कंप्यूटर पीसी घर पे भी काम आता है। अगली विशेषता है संग्रहण क्षमता, स्टोरेज कैपेसिटी। कंप्यूटर में बहुत बड़ी मात्रा में डाटा को संग्रहित किया जा सकता है क्योंकि कंप्यूटर की अपनी खुद की एक सेकेंडरी मेमोरी होती है। ये डाटा वीडियो फॉर्म में हो सकते हैं, पिक्चर यानी फ़ोटो फॉर्म में हो सकते हैं, गेम्स हो सकते हैं, फाइल्स, फोल्डर, इनका कई वर्षों तक संग्रहण कंप्यूटर द्वारा किया जा सकता है। और जब भी हमें इन डाटा की ज़रूरत होती है तो कुछ ही सेकंड में हमें ये डाटा दोबारा से प्राप्त हो जाता है। कंप्यूटर की अगली विशेषता है कर्मठता, डिलीजेंस। कंप्यूटर किसी भी कार्य को करते हुए थकता नहीं है। कंप्यूटर बिना रुके हुए लगातार कार्य कर सकता है, वो भी अपनी पूर्ण क्षमता व शुद्धता के साथ में। ये थी हमारी कंप्यूटर की विशेषताएँ। अब अगर हम कंप्यूटर की सीमाओं के बारे में बात करें कि कंप्यूटर की भी अपनी कुछ सीमाएँ हैं कि कंप्यूटर क्या कर सकता है और क्या नहीं कर सकता है, तो जो काम कंप्यूटर नहीं कर सकता है वो कंप्यूटर की सीमाएँ कहलाएँगी। तो बच्चों हम देखते हैं कि कंप्यूटर कौन सा कार्य नहीं कर सकता है। जैसे कंप्यूटर में स्वयं की यानी खुद की बुद्धि नहीं होती है। हमने पहले बताया आपको कि कंप्यूटर के अंदर एक मदरबोर्ड होता है जो कि कंप्यूटर का दिमाग कहलाता है, लेकिन कंप्यूटर के अंदर खुद की बुद्धि नहीं है। जो प्रोग्रामर है जिसने कंप्यूटर को डिजाइन किया है, उसने जो निर्देशों का समूह यानी प्रोग्राम कंप्यूटर को दिया है, कंप्यूटर उसी के अकॉर्डिंग अपना कार्य करता है। कंप्यूटर पूर्व में दिए गए निर्देशों की पालना ही और करता है जो कि यूज़र यानी प्रोग्रामर ने कंप्यूटर को दिए होते हैं। कंप्यूटर में खुद स्वयं की बुद्धि नहीं होती है। कंप्यूटर में खुद की ज्ञान, बुद्धि, सूचना और न्याय क्षमता नहीं होती है। कंप्यूटर स्वयं अपना कोई डिसीजन नहीं ले सकता है। कंप्यूटर अनुसंधान में या किसी कार्य को करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, लेकिन कंप्यूटर अपनी तरफ से यह नहीं कहता कि यह सही है या यह गलत है। कंप्यूटर अपने स्वयं के विचार प्रकट नहीं करता है। कंप्यूटर की जो बौद्धिक क्षमता है खुद की, वो शून्य है। कंप्यूटर किसी समस्या के हल करने के बाद पुनः उसी प्रकार की समस्या को हल नहीं करता जब तक कि उसे यूजर ना कहे। मतलब कंप्यूटर अपनी इच्छा से कोई कार्य नहीं करे करेगा। हम जो कहेंगे ना, हम जिन निर्देशों को देंगे उसी के अकॉर्डिंग कंप्यूटर अपना कार्य करेगा। तो अभी हमने देखा कि कंप्यूटर के तीन भाग हैं, उस हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और यूजर। उसके बाद हमने देखा कि कंप्यूटर की विशेषताएं हैं। कंप्यूटर की विशेषताओं में कंप्यूटर की गति है, कंप्यूटर की शुद्धता, सार्वभौमिकता, संग्रहण क्षमता और कर्मठता है। उसके बाद हमने देखा कि कंप्यूटर की सीमाएं क्या हैं, जैसे कंप्यूटर में खुद की बुद्धि नहीं है, ज्ञान न्याय क्षमता का अभाव है, बौद्धिक क्षमता का अभाव है। अब हम देखते हैं कि कंप्यूटर का वर्गीकरण किस प्रकार किया गया है। देखिए, जिस प्रकार कंप्यूटर के इतिहास को विभिन्न पीढ़ियों में बांटा गया है, उसी प्रकार कंप्यूटर को भी उसकी क्षमता, कंप्यूटर की कैपेसिटी, कंप्यूटर में कितना डाटा स्टोरेज हो सकता है, कंप्यूटर कितनी स्पीड से काम कर सकता है, इसके आधार पे उसका वर्गीकरण किया गया है। बुक्स में पांच तरह के से वर्गीकरण किया गया है, जैसे personal computer, work station, mini computer, main frame computer, super computer. लेकिन अगर हम मोटा मोटा देखें तो चार तरह से है। आप वर्क स्टेशन को हटा दीजिए, बाकी चार हो गए। जैसे पर्सनल कंप्यूटर, जिसे माइक्रो कंप्यूटर भी कहते हैं, उसके बाद मिनी कंप्यूटर, फिर मेन फ्रेम कंप्यूटर और फिर सुपर कंप्यूटर। मतलब इन पांच की लिस्ट में से अगर हम वर्क स्टेशन को हटा दें तो चार रहेंगे। तो चार टाइप, चार मेजर मुख्य रूप से चार भागों में वर्गीकृत किया गया है कंप्यूटर को: personal computer, mini computer, main frame computer और सुपर कंप्यूटर। जब हम पर्सनल कंप्यूटर की बात करते हैं तो पर्सनल कंप्यूटर को माइक्रो कंप्यूटर भी कहते हैं। ये आकार में छोटे होते हैं और सस्ते होते हैं। जो हम इसमें जो डाटा होता है वो मेनली मदरबोर्ड में प्रोग्राम्स होते हैं। हम जो अपने घरों में, कार्यालयों में, ऑफिसों में काम में लेते हैं वो सब के सब क्या हैं, पर्सनल कंप्यूटर यानी पीसी हैं। यानी जो आप अपने घरों में लैपटॉप या सिंपल डेस्कटॉप काम में ले रहे हैं वो क्या हैं, वो हैं पर्सनल कंप्यूटर या पीसी।
वर्क स्टेशन को हम देख लेते हैं। वैसे वर्क स्टेशन पीसी का ही एक भाग है, बस उसकी क्षमताएँ पीसी की तुलना में ज़्यादा हैं। वर्क स्टेशन भी सिंगल यूजर ही है, जैसे कि पर्सनल कंप्यूटर को एक समय पे एक ही व्यक्ति काम में ले सकता है, लेकिन वर्क स्टेशन का जो प्रोसेसर है वो शक्तिशाली है। यह विभिन्न जटिल प्रक्रियाओं, विज्ञान, गणित, इंजीनियरिंग आदि की गणनाएँ आसानी से कर सकता है। इसमें बड़े उच्च रिजोल्यूशन ग्राफिक्स स्क्रीन काम में लिए जाते हैं। वर्क स्टेशन में बड़े पैमाने पर डाटा स्टोरेज यूनिट भी होती है। अब जो नेक्स्ट है वो है mainly mini computer. Mini computer क्या होता है? मिनी कंप्यूटर एक ऐसा कंप्यूटर System है जिसे कई उपयोगकर्ता एक साथ काम में लेते हैं। सैकड़ों उपयोगकर्ताओं को ये एक साथ प्रोसेसिंग करने की क्षमता रखता है। इनका उपयोग मध्यम सीमा वाले सर्वर में किया जाता है। एक या एक से अधिक प्रोसेसर भी हो सकते हैं, जिसे बहु प्रोसेसिंग या मल्टीटास्किंग कहते हैं। अगला हम इसमें देखें तो वो कहलाएगा मेन फ्रेम कंप्यूटर्स। अब मेन फ्रेम एक प्रकार का कंप्यूटर है जो सामान्यतः उनके बड़े आकार, भंडारण की उच्च क्षमता, प्रोसेसिंग शक्ति, विश्वसनीयता के उच्च स्तर के लिए जाना जाता है। बड़े-बड़े संगठनों द्वारा मेन फ्रेम कंप्यूटर को काम में लिया जाता है। बड़ी कंपनियाँ हर दिन लाखों लेन देन करती हैं जिसमें मेन फ्रेम कंप्यूटर काम आता है, जो कि डेटा प्रोसेसिंग, जनगणना, उद्योग संसाधन, उपभोक्ता सांख्यिकी, उद्यम योजना और लेन देन प्रसंस्करण में उपयोग किया जाता है। सुपर कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर आज के टाइम में बड़ी-बड़ी वैज्ञानिक संस्थाओं द्वारा बनाया जाने लगा है। यह सैकड़ों लाखों और निर्देशों की एक साथ पालना करता है। ये विशाल कंप्यूटर बहुत जटिल विज्ञान और इंजीनियरिंग की समस्याओं को हल करने में उपयोग किया जाता है। सुपर कंप्यूटर्स बहुत महँगे होते हैं। यह गणितीय गणना यानी संख्या क्रंचिंग की भारी मात्रा की आवश्यकता होती है, वहाँ काम में लिए जाते हैं। जैसे मौसम विभाग का पूर्वानुमान में एक कंप्यूटर की आवश्यकता होती है। सुपर कंप्यूटर के वैज्ञानिक उपयोग, एनिमेटेड ग्राफिक्स, द्रव्य गतिशील गणना, परमाणु ऊर्जा अनुसंधान, इलेक्ट्रॉनिक डिजाइन, भूवैज्ञानिक डेटा के विश्लेषण, पेट्रोकेमिकल पुनर्विकसन, मौसम पूर्वानुमान इत्यादि में सुपर कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है।
अब ये हमारे हुए कि कंप्यूटर का वर्गीकरण जो मेनली चार पार्ट्स में है, personal computer, mini frame, mini computer, main frame computer और सुपर कंप्यूटर। सुपर कंप्यूटर के बाद अगर हम देखें तो हम देखते हैं कि कंप्यूटर के आधारभूत घटक क्या हैं। कंप्यूटर के आधारभूत घटक में इनपुट यूनिट जिनसे हम निर्देश कंप्यूटर को देते हैं वो शामिल हैं। उसके बाद सेंट्रल यूनिट जिसको हम सीपीयू कहते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जो कि हमारे द्वारा दिए गए डाटा को पूर्व में दिए गए निर्देश या प्रोग्रामों के अकॉर्डिंग प्रोसेस करता है और हमें कुछ रिजल्ट देता है। रिजल्ट जिससे हमें प्राप्त होते हैं या आउटपुट जिससे हमें प्राप्त होता है उसे हम कहते हैं आउटपुट यूनिट। ठीक है, तो एक तो हुआ इनपुट यूनिट जो हम जिससे इनपुट देते हैं, दूसरा हुआ कंप्यूटर का सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो कि हमारे द्वारा दिए गए डाटा को प्रोसेस करता है, तीसरा हुआ आउटपुट यूनिट। आउटपुट यूनिट में से हमारे पास दोबारा रिजल्ट प्राप्त होते हैं। अब सीपीयू क्या होता है? सीपीयू में दो यूनिट और होती हैं, ALU arithmetic and logical unit, दूसरा होता है कंट्रोल यूनिट जो कि सब चीज़ों को कंट्रोल करता है। साथ ही साथ कंप्यूटर के अंदर मेमोरी भी होती है। मेमोरी जो कंप्यूटर के अंदर होती है वो प्राइमरी मेमोरी भी होती है और सेकेंडरी मेमोरी भी होती है। जी, अभी हम इसका डिटेल में अध्ययन करेंगे कि इनपुट यूनिट कौन-कौन सी हैं, आउटपुट यूनिट कौन-कौन सी हैं, सीपीयू कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट के कौन-कौन से पार्ट हैं, जैसे एएलयू यानी अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट और सीयू यानी कंट्रोल यूनिट। इसके बाद हम अलग से देखेंगे कि मेमोरी कौन-कौन सी होती हैं, प्राथमिक मेमोरी, द्वितीयक मेमोरी। तो प्राथमिक मेमोरी में कौन-कौन सी मेमोरी आगे आएंगी और सेकेंडरी मेमोरी में कौन-कौन सी मेमोरी आगे आएंगी। तब तक के लिए आप मैंने जो ग्रुप में नोट्स डाले हैं उनको स्टडी कीजिए। वो नोट्स शॉर्ट एंड स्वीट हैं, उसमें डायग्राम भी हैं, पिक्चर पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन भी हैं। आप उनको देखें, आपको बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा। और ये फर्स्ट यूनिट में है अपने, तो इसीलिए आप जैसे जो बायो वाले स्टूडेंट है, मैथमेटिक्स वाले पोर्शन को प्रॉपर हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, उनके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप आराम से इसको कर सकते हैं। मान लो मैथमेटिक्स का क्वेश्चन आता है एग्जाम में जिसको आप डायरेक्ट हैंडल नहीं कर सकते हैं, तो अथवा में कंप्यूटर का एक क्वेश्चन आ जाएगा। तो जो बायो मैथमेटिक्स वाले स्टूडेंट है वो तो मैथमेटिक्स का क्वेश्चन ईजिली सॉल्व कर लेंगे, लेकिन जो बायो के हैं जिनको मैथमेटिक्स में थोड़ी प्रॉब्लम आती है वो कंप्यूटर साइंस वाले यूनिट में से, क्योंकि क्वेश्चन अथवा में है तो यहाँ से ईजिली हैंडल कर सकते हैं। इसके नोट्स मैंने व्हाट्सअप ग्रुप में डाल दी हैं, आप आपस में प्रिंट आउट जेरोक्स वगैरह लेके सर्कुलेट कर सकते हैं। कोई कोई क्यूरी हो तो आप मुझे व्हाट्सअप पे मैसेज पर्सनली ड्रॉप कर सकते हैं। आपको विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स मैं उस क्यूरी का जो भी समाधान होगा वो अवेलेबल करवा दूंगा। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।